Hello friends, welcome to my channel Indian Mom Prachi. I hope you all are doing well in your home. Stay home and be safe. Thank you so much. आप जो भी सारे मेरे रेसिपीज़ को बहुत बहुत ज़्यादा लाइक कर रहे हो, thank you so much for all the recipes जो भी आपने मोदक के रेसिपीज़ को बहुत ज़्यादा पसंद किया है। आज आपके साथ में मैं रेसिपी शेयर करने वाली हूँ मोदक की ही, एंड वो रेसिपी है Rasmalai Modak. जी हाँ, Rasmalai Modak थोड़े से हटके हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, लेकिन बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता, ना बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स लगते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ले लेना है रसमलाई। ये रसमलाई जो मेरे पास है ये रेडीमेड रसमलाई है, बहुत ज़्यादा रसमलाई आपको नहीं है ज़रूरी, बस एक दो पनीर के पीसेस उसमें हो एंड बाकी थोड़ा सा दूध उसमें हो, बस उतना ही हमें चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए। तो इसके लिए इंग्रेडिएंट्स जैसा मैंने आपको बताया बिल्कुल कम चाहिए। एक तो है रसमलाई, साथ में आपको चाहिए थोड़ा सा मिल्क पाउडर एंड कुछ ब्रेड स्लाइसेस। जी हाँ, बहुत कम ब्रेड स्लाइसेस लगते हैं, दो तीन ब्रेड स्लाइसेस में भी आपका काम हो जाएगा। मेरे पास यहाँ पे जो ब्राउन ब्रेड है वो अवेलेबल है। अगर आपके पास ब्राउन ब्रेड है तो ठीक है, नहीं है तो वाइट भी लीजिए। वैसे तो रेसिपी में वाइट ज़्यादा है, लेकिन मेरे पास ब्राउन ब्रेड था तो मैंने सोचा उसी के साथ में मैं ये रेसिपी आपके साथ शेयर कर लूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, ब्रेड के जो बाहर के कॉर्नर्स हैं उनको आप हटा लीजिए एंड अंदर वाला जो सॉफ्ट वाला पार्ट होता है ना उसको थोड़ा-थोड़ा कट कर लीजिए। तो आप देखो मैं किस तरीके से एक स्लाइस के चार हिस्से में उसे डिवाइड कर रही हूँ। एक्चुअली हमें ऐसे हिस्से नहीं चाहिए, हम इसको जो है ना अंत में सबको मिक्स ही करने वाले हैं। आप देखते जाइए, मैं आपको बताती हूँ किस तरीके से करना है। स्लाइसेस को मैंने यहाँ पे थोड़ा छोटा-छोटा कट कर लिया है। अभी एक मिक्सिंग बॉल में हम ये सारे स्लाइसेस रख देंगे। ऊपर से हमें अभी यहाँ पे ऐड करना है जो आ, हमने लिया है ना रसमलाई, उसका जो दूध है वो वाला दूध ही हमें सिर्फ यहाँ पे ऐड करना है। ऐसे आपको दूसरा एक्स्ट्रा कोई दूध की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मतलब जो नॉर्मल हमारा घर का दूध होता है वो आपको लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ब्रेड स्लाइसेस जो है ना जब ये वाले दूध में भीग जाएंगे, मतलब तीन चार स्पून भी आप दूध डाल दोगे ना तो भी ये ब्रेड स्लाइसेस जो है वो भीग जाएंगे। पहले तो मैंने ये फोर्क से जो है उनको अच्छे से मैश करने की कोशिश की, लेकिन फिर बाद में सोचा कि बहुत टाइम जा रहा है उसमें, दो मिनट का तो टाइम ऐसे ही चला गया, तो क्यों ना अपनी उंगलियों से ही मैं ये जो प्रोसेस है इसको फटाफट कर लूँ। तो पहले आप देखिए मैं यहाँ पे फोर्क से करने की थोड़ी कोशिश कर रही हूँ, लेकिन फिर हो तो जाता है लेकिन टाइम लगता है, है ना। तो फिर मैंने सोचा चलो अपना हाथ ही काफ़ी है, तो मैं अपने हाथ से स्टार्ट हो गई। यहाँ पे अच्छे से हमें इसको मसलना है ताकि हमें जो है ना बिल्कुल सॉफ्ट वाला डो चाहिए।
सॉफ्ट चाहिए लेकिन बहुत ही लिसलिसा डो हमें नहीं चाहिए यहाँ पे, तो दूध बहुत ज़्यादा ना डाल दे, थोड़ा थोड़ा ही करके दूध डालें। अभी ये जो ब्रेड एंड दूध है इसको अच्छा एक फ्लेवर एंड टेक्सचर देने के लिए हम लोग जो है यहाँ पे थोड़ी थोड़ी दूध पाउडर ऐड करते जाएंगे, क्योंकि सिर्फ दूध और ब्रेड जो हमने पहले एक साथ मिक्स किए थे उससे आपका जो डो है थोड़ा लिसलिसा बन जाता है, हाथ में चिपकने लगता है। इसलिए थोड़ी थोड़ी करके यहाँ पे जो है मैंने मिल्क पाउडर ऐड की है। मिल्क पाउडर से एक टेस्ट तो अच्छा आएगा ही आएगा एंड साथ ही में आपका जो ये डो है इसको बहुत अच्छा टेक्सचर मिलेगा, क्योंकि यही आपके मोदक का आउटर लेयर होने वाला है। तो लेयर जो है आउटर वाली वो भी अच्छी ही लगनी चाहिए, इसलिए थोड़ा मिल्क पाउडर डालिएगा, बहुत सुंदर टेस्ट आता है। मैंने ब्राउन ब्रेड लेने की वजह से मेरे जो मोदक का आउटर लेयर है वो थोड़ा ब्राउन ब्राउन दिख रहा है, मुझे वो नहीं चाहिए, मुझे येलो कलर चाहिए था, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा जो फूड कलर है येलो कलर वो ऐड किया है। अगर आप ब्राउन ब्रेड की जगह वाइट ब्रेड लेंगे ना तो आपको ऐसा कोई कलर ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि वाइट ब्रेड तो जिस भी कलर में आप ऐड करोगे, जैसे कि दूध जो होगा हमारा रसमलाई का वो येलो कलर का होगा, तो आपका ये डो जो है ऑटोमेटिकली लाइट येलो कलर का ही बन जाएगा। डो तैयार हो चुका है। अंदर की जो फीलिंग है उसमें आपको क्या करना है, ये जो पनीर के स्लाइसेस है ना, पनीर के टुकड़े जो रसमलाई में आते हैं, उनको स्पून से जस्ट आप थोड़ा थोड़ा बारीक बारीक कट कर लीजिए, बिल्कुल मैश नहीं कर देना है। एंड सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि उनको दबा दबा के मैश नहीं करना है, उनके अंदर जो भी दूध उन्होंने एब्जॉर्ब किया है पनीर ने वो वैसा का वैसा ही रहने दीजिए, ठीक है। जब भी आप ये फीलिंग के तौर पे भरेंगे तो दूध के साथ में मिक्स किया हुआ पनीर हमें ऐड करना है। ओके, तो यहाँ पे दोनों चीज़ें तैयार हो चुकी है, डो भी बन गया है, फीलिंग भी हमारी तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, डो को जो है इक्वल पोर्शंस में सबसे पहले डिवाइड कर लेना है। ऐसा करने से क्या होता है, सारे मोदक जो है ना एकदम अच्छे से एंड इक्वल साइज़ वाले बन जाते हैं। तो मोदक के लिए मैंने जो है डो को अच्छे से डिवाइड कर लिया। मोदक का ये जो मोल्ड है इसको मैं फर्स्ट टाइम अभी ग्रीस कर लूँगी। एवरी टाइम आपको ऐसे घी के साथ में ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है, एक बार भी किया तो भी चलता है, लेकिन हमेशा एवरी मोदक के लिए अगर आप इस तरीके से ग्रीस करोगे तो फ़ायदा ये होता है कि ये जो मोदक है ना, ये इनको आउटर साइड से मतलब बाहर की साइड से बहुत सुंदर शाइन आती है घी की वजह से। तो आप चाहे तो एवरी टाइम ये कर सकते हो, चाहे तो एक बार भी कर लोगे तो भी चलेगा। यहाँ पे जो है मैंने जो डो का एक छोटा सा गोला था उसको मैंने हाथ के ऊपर लेके अच्छे से मुलायम कर लिया, सॉफ्ट कर लिया है। एंड अभी जो है मैं उसको कॉर्नर्स की तरफ खींच खींच के प्रेस कर रही हूँ ताकि उनके आ, उनका मतलब ये जो डो है ना ये अपना मोदक का शेप जो है वो प्रॉपरली ले सके।
तो बिल्कुल अच्छे से इनको आप प्रेस कर करके फिट कर लीजिए मोदक के मोल्ड में एंड अंदर की तरफ जो है अभी आप पनीर एंड दूध दोनों को एक साथ भरिए, तभी ये मोदक जो है ना बिल्कुल सुंदर लगते हैं खाने में। एंड एकदम आप बोल सकते हो ना रस भरे मोदक जो है आपके ये बन के तैयार हो जाएंगे। आपको एक्चुअल में रसमलाई जैसे ही ये मोदक टेस्ट करने में लगते। आप देखिए मैंने आपको थोड़ा प्रेस करके दिखाया, बहुत अच्छा दूध मैंने इनमें भरा है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, ऐसे मोदक बनाते टाइम पे सिर्फ पनीर है ना, पनीर का ही इस्तेमाल करते हैं एज अ फिलिंग, फिर वो पनीर पनीर ही लगेगा, राइट। अगर आप उसमें से दूध को निकाल दोगे तो वो सिर्फ पनीर बन जाता है। वैसा नहीं करना है, थोड़ा सा दूध आप रहने दें उसमें। अदरवाइज़ आप क्या कर सकते हो ना, अगर दूध भरा एंड आपको लगता है कि आपके मोदक चिपचिपे बन रहे हैं, तो आप इस तरीके से मोदक बनने के बाद में बिल्कुल थोड़े टाइम के लिए उनको फ्रिज में रख दीजिए, तो मोदक आपके ठंडे हो जाएंगे एंड खाने में और ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। आप देखिएगा मेरा मोदक बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। बाकी एज सच तो उसमें कोई डिफ़िकल्ट चीज़ है नहीं। मोल्ड को क्या करना है आपको, मोल्ड को थोड़ा सा घी के साथ में ग्रीस कर लीजिए। नॉर्मल जो बाहर का हमारा ब्रेड वाला डो है, बाहर का जो लेयर है ब्रेड से बनाया हुआ, उसको डाल दीजिए। सिर्फ दीवारों पे उसको अच्छे से चिपका लीजिए, अंदर की तरफ आप फीलिंग के लिए थोड़ी जगह कर लें। हाथ से जो है बिल्कुल उसको धीरे धीरे अच्छे से प्रेस करते जाइए एंड अंदर की तरफ जो फीलिंग के लिए हमने जगह रखी है उसमें आप ये पनीर की फीलिंग जो है, पनीर एंड रसमलाई मतलब दूध एंड पनीर की ये जो फीलिंग है इसको आप भर दीजिए एंड फिर ऊपर से आप इसको अच्छे से कवर कर दीजिए। ये देखिए बिल्कुल इजी है, कोई ऐसा जो उसमें डिफ़िकल्ट चीज़ नहीं है। ठंडे करके ये मोदक खाइएगा, फ्रिज में रखिएगा 10-15 मिनट के लिए एंड फिर खाइएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ये मोदक। मेरे तो सारे मोदक में ना ये वाले मोदक मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि मुझे रसमलाई बहुत ज़्यादा पसंद है। तो देखिए बिल्कुल इजी है ये वाले मोदक बनाना। अगर आपके घर में रसमलाई अवेलेबल है ना तो आप 10 मिनट में ये मोदक बना सकते हो। कोई भी हेक्टिक चीज़ नहीं है एंड सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ की बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं लगते, बस ब्रेड होनी चाहिए एंड आपके पास में थोड़ी दूध पाउडर होनी चाहिए। बस ये दो चीज़ें आपके पास अवेलेबल है तो आप ये मोदक बिल्कुल अच्छे से बना सकते हो। एंड अगर दूध पाउडर नहीं भी है ना फ्रेंड्स आपके पास में, तो दूध जो हम लोग ब्रेड को लूज़ करने के लिए या, या ब्रेड को सॉफ्ट करने के लिए जो दूध इस्तेमाल कर रहे हैं वो थोड़ा कम कीजिए, दूध पाउडर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। देखिए आपसे बात करते करते मेरे Rasmalai Modak जो है एकदम रस भरे तैयार हो चुके, दिख रहे हैं कि नहीं सुंदर, इतने सुंदर दिखते ना ये मोदक। कलर इनका बहुत अच्छा आता है एंड खाने में भी एकदम बढ़िया लगते हैं ये मोदक। नॉर्मल मोदक से तो मतलब हम बचपन से ही नॉर्मल मोदक तो जो है वो खाते आ ही रहे हैं, स्टीम वाले भी मोदक हम लोग खाते हैं। ये वाले मोदक जो है थोड़े से नए हैं, थोड़े फैंसी है। ये वाले मोदक भी आप ट्राई कीजिएगा, आपके पेरेंट्स को, आपके इन-लॉज को खिलाइएगा, मुझे गारंटी है उनको भी ये वाले मोदक बहुत पसंद आएंगे। तो चलिए मोदक को जो है मैं आपको अभी अंदर से कट करके दिखाती हूँ किस तरीके से हमारी रसमलाई जो है ना मोदक से बाहर आएगी। आप देखिएगा इतना खूबसूरत लगता है ना, देखने में भी आपको बहुत अच्छा लगेगा एंड जब आप देखोगे तो आपका भी ये बनाने का मन ज़रूर होगा। बिल्कुल हल्के से उसको कट कीजिएगा। अभी तो आप डायरेक्ट खाएंगे तब भी आपको पता चलेगा, लेकिन मुझे, मैं खा के नहीं बता सकती आपको, इसलिए मैं कट करके बता रही हूँ ताकि आपको ध्यान में आए। देखिए अब बिल्कुल अच्छे से हमारी जो फीलिंग है ना अंदर तक गई है एंड ये देखिए दूध किस तरीके से बाहर निकल रहा है। थोड़ा सा मोदक को मैंने प्रेस किया एंड मेरा दूध जो है ना वो दिख रहा है आप लोगों को। तो thank you for watching guys this video. अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। Bye bye.